नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। फेमस यूट्यूबर और Bigg Boss OTT winner Elvish Yadav पर rave party में सांपों के जहर की सप्लाई के मामले में अब noida police ने उनसे पूछताछ की है और पूछताछ के दौरान elvish Yadav ने एक बड़ा खुलासा किया है। elvish yadav ने ये बताया है कि दरअसल सिंगर Fazilpuria ने सांपों का अरेंजमेंट किया था, यानी एल्विश पर जो आरोप लगातार लगाए जा रहे हैं कि वो एक वीडियो में नजर आ रही हैं जिसमें सांप उनके गले में है और वो सांपों का अरेंजमेंट इस तरीके से करते हैं, सांपों की सप्लाई करते हैं, उनके जहर को बेचने का काम करते हैं। ये तमाम गंभीर आरोप जो है वो दरअसल जो Maneka Gandhi के एनजीओ ने एफआईआर elvish yadav के खिलाफ दर्ज कराई है, उसमें कई गंभीर आरोप elvish yadav पर लगाए गए हैं, जिसके बाद अब नोएडा के सेक्टर 20 थाने में elvish yadav मंगलवार देर रात पहुंचे और वहां पर उनसे पूछताछ जो है वो noida police के जरिए की गई, जिसमें उन्होंने पूछताछ के दौरान ये बड़ा खुलासा किया कि दरअसल सिंगर Fazilpuria ने सांपों का अरेंजमेंट किया था,
कल एल्विश को लेकर पूछताछ की गई है और अब तक हमारे द्वारा इस विवेचना में जो जो साक्ष्य संकलित किए गए थे, इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस गैदर किया गया था, उसके आधार पर क्वेश्चनर तैयार किया गया था, जिसके आधार पर ये प्रारंभिक पूछताछ जो है elvish yadav से की गई है और इसमें हमें आवश्यकता पड़ती है तो और भी इसमें पूछताछ के लिए उसको बुलाया जाएगा। और आज जो हमारे पांच अभियुक्त हैं, इनका पुलिस कस्टडी रिमांड भी कोर्ट को प्रे किया गया है, जिसके आधार पर उनका पुलिस कस्टडी रिमांड में जो पूछताछ में चीज़ें आएंगी, अन्य जो भी, अ, प्रारंभिक पूछताछ में जो हमें इंफॉर्मेशन मिली है उस इंफॉर्मेशन को भी क्रॉस वेरीफाई करके आगे फर्दर हम इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाएंगे और, और पूछताछ करेंगे।
यानी वो सांप जो थे वो Fazilpuria ने मंगाए थे, क्योंकि उनके गाने का ही जो शूट था वो चल रहा था जिसमें elvish yadav थे और उसी वक्त ये वीडियो उन्होंने शूट किया था जिसमें कि वो, अ, सांप के साथ नजर आ रहे हैं। दरअसल सोशल मीडिया पर एल्विश का वो वीडियो लगातार वायरल हुआ जिसको लेकर उन पर गंभीर आरोप लगे कि वो सांपों के साथ वीडियो शूट कर रहे हैं, उनके पास ये सांप कहां से आए, क्या वो जहरीले सांपों की सप्लाई करते हैं। ये तमाम सवाल भी noida police की ओर से एल्विश से पूछे गए, लेकिन अब इस मामले में noida police ने एल्विश से लंबी पूछताछ की है। करीब 3 से 4 घंटे की पूछताछ elvish yadav से हुई है और noida police के मुताबिक एल्विश ने पुलिस को ये जानकारी दी है कि सांपों का अरेंजमेंट वो बॉलीवुड सिंगर Fazilpuria अपनी शूटिंग के लिए करता था। Fazilpuria का नाम सामने आने के बाद अब इस केस में एक नया मोड़ आता नजर आ रहा है।
सांप कहां से मंगाए जाते थे उसको लेकर अब Fazilpuria से भी पूछताछ हो सकती है। और Fazilpuria से जो जी News ने बातचीत की है उसमें उन्होंने ये बताया है कि noida police ने मुझसे कांटेक्ट किया है, तमाम वो डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं जिसमें कि Fazilpuria ये कह रहे हैं कि मैंने परमिशन ली है, प्रोडक्शन हाउस की ओर से परमिशन ली गई है, ये कोई जहरीले सांप नहीं थे जो, जो हमने सिर्फ शूटिंग के लिए लिए हैं। तो वो तमाम डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो noida police को प्रोवाइड कराएंगे और साथ ही noida police ने आ, वो पूछताछ के लिए भी Fazilpuria से बातचीत की है। तो ये जानकारी Fazilpuria की ओर से दी गई है, जो कि बॉलीवुड सिंगर हैं और जिनके गाने का शूट जो है उसमें सांपों का इस्तेमाल किया गया था। लेकिन Fazilpuria का ये कहना है कि ऐसे तो हम बंदूकों का भी इस्तेमाल अपने गाने में करते हैं, तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि हम बंदूकों की सप्लाई करते हैं, जैसा कि आरोप लगाया जा रहा है कि सांप का इस्तेमाल वीडियो शूट के लिए किया गया है और इस तरह से सांपों की सप्लाई कर रहे हैं, जहर उनका बेच रहे हैं, विदेशी लड़कियों की सप्लाई कर रहे हैं elvish yadav। ये तमाम आरोप जो है वो Maneka Gandhi के एनजीओ की तरफ से लगाए गए हैं। लेकिन अब Fazilpuria का नाम सामने आने के बाद जाहिर तौर पर इस पूरे मामले में एक नया मोड़ आ सकता है। हालांकि शूटिंग में सांपों के इस्तेमाल को वन्य जीव संरक्षण के तहत अपराध माना जाता है। ऐसे में अब Fazilpuria की मुश्किलें बढ़ सकती हैं, लेकिन फिलहाल एल्विश की ओर से ये बड़ा खुलासा किया गया है। Elvish Yadav से पूछताछ अभी खत्म नहीं हुई है, फिर से पूछताछ के लिए बुलाया गया है। लेकिन जब देर रात वो थाने पहुंचे थे तो वहां पर कई बड़े पुलिस अधिकारियों ने उनसे पूछताछ की है, कई अहम सवाल उनसे किए गए हैं इस पूरे मामले से रिलेटेड, लेकिन अभी तक उनकी कोई भी इन्वॉल्वमेंट इस पूरे मामले में पुलिस को नहीं मिली है। मैं आपको ये बता दूं कि दरअसल इसमें पांच जो सपेरे हैं उनकी गिरफ्तारी हुई है, लेकिन अभी तक ऐसा कोई सबूत नहीं है कि जिससे ये साबित हो पाए कि elvish yadav ये काम करते हैं, आ, क्या उनकी इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट है। ऐसा कोई भी सुराग अभी तक पुलिस को नहीं मिला है। लेकिन फिर भी जो सपेरे गिरफ्तार किए गए हैं, अब कहा यह जा रहा है कि उनके सामने बैठाकर एल्विश से पूछताछ पुलिस कर सकती है। इसके साथ ही पुलिस ने कोर्ट से पांचों सपेरों की चौदह दिन की रिमांड की मांग की है। पुलिस एल्विश और सपेरे राहुल को आमने सामने बैठाकर पूछताछ कर सकती है, जिसने ये दावा किया था कि एल्विश के लिए वो सांपों की सप्लाई करते हैं और इस तरीके से सांपों का जहर बेचने का काम elvish yadav कर रहे हैं। ये तमाम गंभीर आरोप लगाए गए, लेकिन उसके बाद अब खुद elvish yadav नोएडा के सेक्टर 20 थाने में पहुंचे और इस पूछताछ के दौरान कई अहम सवाल इस पूरे मामले से जुड़े हुए उनसे पूछे गए हैं। हालांकि एल्विश अपने ऊपर लगे तमाम आरोपों को पहले ही नकार चुके हैं। उन्होंने साफ तौर पर यह कहा था कि Maneka Gandhi जो कि टिकट के लिए ये सब कुछ कर रही हैं, बेहतर होगा कि वो अपनी माफी तैयार रखें, क्योंकि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। और पुलिस ने जो सवाल पूछे हैं उसमें ये पूछा है कि आपके खिलाफ जो आरोप लग रहे हैं उनके बारे में आप क्या कहेंगे। वीडियो में जो सांप दिख रहा है, जो कि एल्विश की वीडियो वायरल हो रही है, उसमें वो सांप कहाँ से आए थे और कौन लेकर आया था उन सांप को, आप उन सांपों के साथ पहुंच क्यों दे रहे थे, मकसद क्या था, ये तमाम सवाल पूछे गए हैं। क्या आप राहुल यादव यानी जो सपेरा है, टीटूनाथ, जयकरण, नारायण और रविनाथ को जानते हैं, ये भी सवाल पूछा गया है। क्या इन पांचों लोगों से आपकी कभी मुलाकात हुई है, ये तमाम सवाल जो है वो एल्विश से पूछे गए हैं। आप राहुल यादव के संपर्क में कैसे आए, ये महत्वपूर्ण सवाल जो कि एल्विश से पूछे गए, क्योंकि आरोप लगा है कि rave party में नशे के लिए सांपों के जहर का इस्तेमाल होता था और सांपों के जहर का सप्लाई करने का काम elvish yadav के जरिए हो रहा था। लेकिन elvish yadav लगातार इन आरोपों को नकार रहे हैं। अब Fazilpuria का नाम सामने आया है जो कि बॉलीवुड सिंगर हैं और मैं आपको ये बता दूं कि एल्विश के काफी करीबी लोगों में से एक माने जाते हैं Fazilpuria और इस तरीके से उन्होंने कई बेहतरीन गाने गाए हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि जो वीडियो वायरल हो रहा है वो हमारे गाने के शूट का है, जो भी सांप दिख रहे हैं वो एग्जोटिक हैं, उनकी परमिशन थी, उनका rave party से कोई कनेक्शन नहीं है। ये Fazilpuria ने भी पूरी तरीके से नकारा है। तो कुल मिलाकर आगे इस पूरे मामले में क्या होगा, किस तरीके से पूछताछ एल्विश से आने वाले वक्त में होगी, ये देखना होगा। लेकिन फिलहाल elvish yadav ने एक बार फिर अपने ऊपर लगे आरोपों को पुलिस के सामने पूरी तरीके से नकारा है। सभी सवालों का जवाब देते हुए ये कहा है कि सांपों का अरेंजमेंट वो मेरी तरफ से नहीं बल्कि Fazilpuria की तरफ से किया गया था। अब Fazilpuria को वो सबूत पुलिस को देने होंगे कि आखिर उन्होंने कहां से परमिशन ली थी और किस तरीके के सांप उन्होंने मंगाए थे। ये पूरी डिटेल जो है वो noida police को देनी होगी। उसके बाद पुलिस इस पूरे मामले में आगे क्या एक्शन लेती है वो देखना होगा। लेकिन फिलहाल elvish yadav से लेकर उनके तमाम जो फैंस हैं वो लगातार ये कह रहे हैं कि ये एक सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक साजिश है एल्विश के खिलाफ, चूंकि लगातार जिस तरीके से वो कहीं ना कहीं शोहरत हासिल कर रहे हैं, जिस तरीके से वो लगातार, अ, BJP का सपोर्ट भी करते नजर आए हैं, तो इन तमाम चीजों को देखते हुए ये एक साजिश की बू जो है वो कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में आ रही है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।